दोस्तों मार्केट उच्च स्तर पर है, लेकिन उस दौरान भी खरीदारी के अवसरों के रूप में H D F C bank की चर्चा की जा रही है, उसका डिस्कशन तो हम करेंगे। लेकिन दोस्तों अभी एक दो दिन पहले हमारे एक स्टूडेंट ने सवाल पूछा था कि सर बिटकॉइन में निवेश करना है, क्या करें? तो भैया जी हमने हाथ जोड़ लिए उनसे कि बिटकॉइन विटकॉइन हम नहीं करते, क्योंकि इसके नीचे अंडरलाइन नहीं है और सरकार के खिलाफ हमें नहीं खेलना है। दोस्तों ये बेसिक सिद्धांत जिसका हम पालन करते हैं और इसने हमें कभी नुकसान नहीं पहुंचाया है, वो ये है कि जो गवर्नमेंट पॉलिसीज हैं हमें उनका लाभ उठाना है। गवर्नमेंट से लड़के पैसा नहीं कमाना है। पैसा अगर कमा भी लोगे ऐसे तो टेंशन आएगी। इस मूलभूत सिद्धांत का वायोलेशन किया ये क्रिप्टो करेंसी निवेशकों ने। अब आज देख लीजिए आप, नौ ग्लोबल क्रिप्टो एक्सचेंजेस पर, प्लेटफॉर्म्स पर भारत ने बैन ठोक दिया, क्योंकि उन्होंने सरकार के कहे अनुसार अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया। तो पॉइंट दोस्तों यह है कि ये जो पॉलिसी अनसर्टेनिटी है, Modi साहेब की, बाइडेन बब्बा की, I am F की, वर्ल्ड बैंक की गाज गिरती रहेगी। तो ऐसे धंधे पर आपने क्यों निवेश करना है जनाब, जहां इतनी चिकचिक है, अनाप शनाप टैक्स देना पड़ेगा। ये इन्वेस्टमेंट टैक्स एफिशिएंट नहीं है। तो ऐसे नहीं कि किसी ने कह दिया बिटकॉइन चढ़ रहा है चढ़ रहा है चढ़ रहा है तो ले लिया ले लिया ले लिया, फंस जाएंगे आप। देखभाल के रिस्क एनालिसिस करके आगे बढ़े। अब दोस्तों बात चल रही है H D F C bank की। हम यूट्यूब पर देखते हैं, अखबारों में बड़े बड़े एक्सपर्ट्स सब बोल रहे हैं कि H D F C bank सोया हुआ शेर है, जाग गया है, अब ये दुनिया भर में दहाड़ेगा। तो हमने पूछा महाशय इसका कारण क्या है? तो उन्होंने कहा कि H D F C का निफ्टी में वेटेज बहुत ज्यादा है। मान गए भाई साहब बात आपकी। दूसरा कारण बताओ, तो बोले निफ्टी की तुलना में H D F C सस्ता है। निफ्टी का प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल बाईस के लगभग है, H D F C का अठारह सत्रह के लगभग है। तो H D F C अब चढ़ेगा क्योंकि महंगे निफ्टी में सस्ता H D F C रह नहीं सकता, तो निफ्टी H D F C को ऊपर खींच लेगा। ये लॉजिक है भाई साहब। दूसरा मर्जर वर्जर जो हो रहा था वो सब हो गया है, अब कंपनी के अच्छे दिन आ चुके हैं, दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। ये चॉकलेट दी जा रही है जनता को। हमने कहा कि इस चॉकलेट को आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दोस्तों आप एक की टर्म होता है नेट इंटरेस्ट मार्जिन, जिसकी बढ़ोतरी होने पर ही बैंकों के शेयर बढ़ते हैं। अगर नेट इंटरेस्ट मार्जिन गिर रहा है तो बैंकों के शेयर कैसे बढ़ जाएंगे? नेट इंटरेस्ट मार्जिन होता है डिफरेंस। तो बैंकों की लोन बांटने से कमाई होती है, एफ डी करने से उनके पास पैसा आता है। तो वो लोन जो बांटते हैं वो अधिक ब्याज दर पर बांटते हैं, एफ डी वगैरह की ब्याज दर सस्ती होती है। जैसे होम लोन की बारह परसेंट है, एफ डी की आठ परसेंट है, तो मोटा मोटी नेट इंटरेस्ट मार्जिन चार परसेंट का होगा।
तो दोस्तों ये जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो ही घट सकता है, इनकी मूलभूत कमाई है वो। अब आप पूछेंगे ऐसा क्यों कह रहे हो? अरे जनाब, America से खबरें आ रही हैं, भारत में सब लोग मुंह उठा उठा के देख रहे हैं कि रिजर्व बैंक ब्याज दरें कब काटेगा। अगर रिजर्व बैंक ने ब्याज दरें काटी तो जो बैंक कर्जा देते हैं कंपनियों को, उसकी ब्याज दरें पहले नीचे जाएंगी, तो बैंकों की जो कमाई है वो जल्दी घटेगी। बनस्पत जो एफ डी की रेट्स हैं उनको नीचे आने में समय ज्यादा लगता है, तो बैंकों की कमाई कम हो सकती है, इनके नेट इंटरेस्ट मार्जिन घट सकते हैं। अब दोस्तों H D F C bank के बारे में सोचने के पहले भी इस रिस्क के बारे में आपने परिचित होना पड़ेगा और नजर रखनी होगी। साथ में सवाल आते हैं हमारे कि भैया H D F C का Chart Analysis कर दो, तो आप चार्ट देख लीजिए, ये भाई साहब हिस्टोरिकल रेजिस्टेंस है, दो तीन साल से रेजिस्टेंस पार नहीं हो पा रहा है। तो हमारा आग्रह यह है कि या तो आप रेजिस्टेंस पार हो जाने दीजिए, उसका इंतजार कर लो, अथवा जब भविष्य में गिरेगा, नीचे जब सपोर्ट बना हुआ दिख रहा है आपको पंद्रह सौ चौदह सौ के लेवल पर, तो वहां खरीदने का विचार बनाइए। अब दोस्तों आप में से कोई लोग कह सकते हैं कि अरे यार सपोर्ट का इंतजार नहीं करना, स्टॉक तो भाग जाएगा भाग जाएगा भाग जाएगा। तो भाई साहब आपको इतनी गर्म चाय पीने की आदत है तो थोड़ी बहुत किस्त डाल दीजिए अभी, लेकिन आपके पास मादा होना चाहिए कि कल को H D F C गिरे तो आप नीचे खरीद सकते हो, घबराएं नहीं आप। लेकिन अभी जब बिल्कुल रेजिस्टेंस पर खड़ा हुआ है तभी सब लोग रिकमेंडेशन दे रहे हैं H D F C खरीद लो खरीद लो खरीद लो, मेरे जीवन में कभी ऐसा नहीं हुआ कि H D F C इतना सस्ता मिल रहा है। तो हमने कहा गुरु आप इतनी रिकमेंडेशन दे रहे हो तो नीचे जब चौदह सौ के लेवल पर था तब क्या आपको सांप सूंघ गया था? तब H D F C बुरा था क्या? तो भाई साहब थोड़ा सा इंतजार का मजा ले लीजिए, क्या दिक्कत है, कहीं नहीं जा रहा है H D F C. आप में से जो हमारे विद्यार्थी हैं आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स के, उनको हमने पढ़ाई है बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी, डिप्लॉय कर लो आप। और आज शुक्रवार का दिन है, श्री Chart Mahalakshmi ji की शरण में समर्पण कर दीजिए, आपका पैसा पक्के से बनेगा। अब दोस्तों कल शाम को ही सवाल आया था कि सर Bajaj Finance की बता दो, तो Bajaj Finance का चार्ट भी देख लो आप, इसमें भी वही दिक्कत है, रेजिस्टेंस से टकरा के नीचे आया है, इनके हाथ पांव फूल रहे हैं रेजिस्टेंस को पास करने में। नीचे अब सपोर्ट पर है भाई साहब, सात हजार का सपोर्ट है और नीचे पांच हजार पांच सौ का सपोर्ट है। तो पॉइंट दोस्तों यह है कि इस पर अभी मजबूती का संकेत नहीं है।
या तो ये सात हजार पे मिल जाए या ये पांच हजार पे मिल जाए तो मजा आ जाएगा। दूसरा, Bajaj Finance की दिक्कत है सेक्टोरल डिसरप्शन की, मतलब जियो फाइनेंस भी तो आ रहा है भैया जी। अभी तक तो Bajaj Finance सिर्फ फाइनेंसिंग देता था, लोन बांटते थे फ्रिज, वॉशिंग मशीन, मोबाइल खरीदने के लिए, किंतु जो जियो फाइनेंशियल आ रहा है उनके पास प्रोडक्ट बेचने की क्षमता है, साथ में लोन देने की भी है, तो वो ज्यादा मजबूत हैं लड़ने के लिए Bajaj Finance की तुलना में। तो सेक्टर में उथल पुथल रहेगी, तो ये जो रिस्क है उसके प्रति आपने जागरूक रहना चाहिए। दोस्तों, आप में से जो हमारे विद्यार्थी हैं उनको हम हमेशा से कहते हैं कि आप सब कुछ अच्छा अच्छा बात कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो जो खतरे हैं उनके प्रति जागरूक रहें ताकि आप निवेश का बेहतर डिसीजन ले पाएं। और हाँ दोस्तों, Share Market इक्कीस हजार सात सौ के लेवल पर खड़ा है, किंतु गिरावटें जल्दी ही आएंगी। उनका लाभ उठाने के लिए, अच्छा माल सस्ते दाम में खरीदने के लिए जरूरी हुनर कलाएं सीख लीजिए, परंतु ध्यान रखिएगा अगले दो दिनों के बाद एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से हमारे तीनों आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स की फीस डबल डबल हो रही है। इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा अभी के अभी।